दोस्तों जिस तरीके से हम यूटूब पर वीडियो अपलोड करके पेसा कमाते हैं उसी तरीके से आप एक वेबसाइट बना करके उस पे ब्लोग लिग करके उसे गूगल एटसेंट से कनेट करके आप उससे भी काफी अच्छा वाउंट अर्ण कर सकते हैं माना कि यूटूब से थोड़ा पेसा कम है ब्लोगिंग में लेकिन कई सारे ब्लोगर आज की देट में घर बेटे अच्छा कासा पेसा कमा रहे हैं लेकिन मेहनत करके कई सारे ब्लोगर एक यूटूबर से भी जादा पेसा अर्ण कर रहे हैं आज की देट में पैसा मानते हैं कि YouTube में ज्यादा है लेकिन ब्लोगिंग में भी पैसा कम नहीं है अगर आप कमा सकते हो तो जिस तरीके से हम एक YouTube चैनल बनाते हैं उसी तरीके से हम बनाएंगे आज एक वेबसाइट और वेबसाइट बनाने के लिए भी हम पहले वही करेंगे जो कि हम करते हैं वह नीश वह के टिगरी आपको सेलेट करनी है क्योंकि जिसमें आपका इंक्रस्ठ है उसी में आप अच्छे वीडियो बना पाऊँगे उसी में आप अच्छे ब्लोग यहांपर लिख पाऊँगे अब नीश याने की category होती है दो तरकी, घ्मान सा सुना है एक होती है micro niche और एक होती है micro niche Macro याने की एक बड़ी large और micro याने की नाम से पता चलरहा है micro छोटी सी जैसे की fashion एक बड़ी niche है लेकिन fashion के अधर आती है कई सारी जैसे की men's fashion एक micro niche स्किन क्यर रूटीन माईक्रो निश यूटूब टिप्स एक बरी फिल्ड है बड़ा एक टोपिक हो जाता है जिसमें ऐसार चीज आती है तो मैख्रो निश यूटूब टिप्स.। इस day अधर त stories बीडिक इस Qn IV upon.k काड़ में मिल जाएंगे कि AI से आप किसी वेबसाइट बना सकते हैं आज हम बात करेंगे WordPress से मैनुली सब कुछ हम करेंगे तो description में आपको इक link मिल जाएगी वहाँ पर आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल करके आ जाएगा अब यहाँ पर हम नीचे थोड़ा select करते हैं तो आपको तुरंट दीखेगा पेसे देने का option अब पेसे देखकर के भागना नहीं है चोटा सा amount है इंवेस्ट करके दाएऔर रुपए दे घायशो रुपए देखकर पर मंत भी गा सकते हैं Exodus में थे 7000 में हम कमा सकते हैं लेकिन भागना ना थूरा देखेए पहले समझेए क्या चीजर तीन तरह के प्लान हम यहाँ पर मिलते हैं पहला प्लान क्या बताता है एक सो उन्चालिस उर्पे पर मंथ धाइसो रुपे पर मंथ और लगबग सासो रुपे पर मंथ यह तीन तरह के प्लान है इन त्यूनों प्लान में हमें क्या-क्या मिलते हैं यह रहे top features एक अच्छी performance मिलती है 100 website बना सकते है 100 GB data हम storage कर सकते है weekly backups है unlimited free SSL security है और unlimited bandwidth है free email है free domain लेकिन 800 rubus की value है मिल सकता है इसमें मिलेगा इसमें भी तो यहाँ पर आप जो चाहते हैं वो plan select कर सकते हैं अपने according आपका जो budget है उसके according चलिए हम इसको ही select कर लेते हैं add to card पर मैं यहाँ पर click करता हूँ इस पर उसके बाद में हमारे सामने कुछ इससर के इंटरफिवस आएगा अभी बता रहा है कि 149 रुपे पर मंत आपने select कर लिया लेकिन कितने time के लिए आप करना चाहते हैं आप एक महिने का नहीं दे सकते हैं अगर आप एक महिने का देते हैं तो आपको 600 रुपे का पड़ेगा लेकिन आप 48 महिने का एक साथ देते हैं तो आपको 49 रुपे पर मंत पड़ेगा तो बहुत बड़ा benefit यहाँ पर मिल रहा ह मानता हूँ कि एक investment है लेकिन यह investment करके आप अच्छा खासा पिसा कमा सकते हो अगर आप सही से काम करते हो तो decision लेना आपके उपर है आप थोड़ा और आगे तक देख लो अगर अच्छा लगता है तो आप कर सकते हो plan को select करने के बाद में हम आते हैं नीचे create your account already have an account अगर already account है हमारा तो लोगिन कर सकते हैं और या फिर आप Google से या Facebook से भी लोगिन यहाँ पर कर सकते हैं Google से आप कर सकते हैं डारेक्ली उसके बाद में क्या कहते हैं select payment तो payment के लिए आप UPI यूज़ कर सकते हैं जो कि वही यूज़ करने वाले पेटियम के वुरे हाल हो चुके कोन यूज़ कर रहा है पेटियम ठीक है ताप अपने according पेपल गूगल पे UPI करिट कार्ट जो आप यूज़ करना चाते हैं payment करने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं payment option के बाद में यहाँ पर आप देखेंगे premium web hosting अपने बजट के according तो यहाँ पर दिखेंगे फरस्ट में लास्ट नेम फोन नंबर सब्सक्राइब कंट्रे स्टेट करना है स्टेट आपको स्टेट करना है हमारा है स्टेट मध्यप्रदेश स्टेटी ओप्शनल है स्टेट सब कुछ ओप्शनल है यहाँ पर सारी चीज़े यहाँ पर आकर के total price जो होता है 48 मेनों का 48 मेने यानि की बार चुक 48 4 साल का plan लगपक 4 साल के लिए इतना मौंटे इतना भी नहीं है मेरे दोस्त आप यहाँ पर जा करके लिखिए capital letter में दीपक apply कीजिए और यह घट करके हो जाता है total 7,000 800 रुपे का आपको यहीं पर benefit मिल गया तो यहीं सारी details fill up करने के बाद में कि सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस कुल करके आज जाएगा claim your free domain anytime तो पहले हम domain अपना claim कर लेंगे चाहिए बाद में भी कर सकते लिकिन अभी हम कर लेते हैं domain क्या होता है जिसे youtube.com एक site एक तरह से youtube.com क्या है एक domain deepakdaya.com एक domain है google.com एक domain है तो हर site का अपना एक नाम होता है वो नाम free में नहीं मिलता है कई चगह पर free मिल जाता है और वहाँ पर कई चगहों पर पेसे देने पड़ते हैं और जितना popular नाम होगा उतने जादा पेसे देने पड़ते हैं लेकिन यहाँ पर यह बोल रहा है claim your free domain anytime free domain आपको यहाँ पर मिल रहा है पहली बार में तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ दीपक दया देखिए .com यहाँ सेलेट किया मैंने जेख availability तो यह available है claim domain पर क्लिक किया मैंने और मेरा वो domain claim हो चुका है domain claim करने के लिए आपर कुछ registration में करना पड़ता है ठीक है तो country India, personal या फिर company organization तो personal next step पर मैंने क्लिक किया then यह बोल रहा है domain will be registered using the details तो इन details पर आपका domain जो है register होगा तो यहाँ पर मैंने अपनी सारे जो details है वो मैंने fill up कर दिये finish registration पर मैं क्लिक करता हूँ और registration बिलकुल finish हो जाएगा और हमारा जो domain है वो claim हो जाएगा बिलकुल free में जिसके आपको 500-600 रुपे येर के देने पड़ते हैं कई बार 1000,000 रुपे येर के देने पड़ते हो यहाँ पर आपको free में मिल जाएगा great news हो चुका है continue पर हम क्लिक करते है और यह देखिए email verification है इसको भी हम यहाँ से check status पुजाएंगे pending पड़ा हुआ है so email verification में कल लूँगा email में चाह करके यहाँ पर email में में गया और यहाँ पर यह option आ चुका है यह दा इस पर क्लिक कर किया मैंने और देखते हैं यह देखिए your email address has been verified successfully thank you इसे हम यहाँ से cut कर देंगे email को भी हटा देंगे यहाँ से leave refresh करता हूँ यहाँ से तो यह देखिए अब यहाँ पर status active है email verification भी verified हो चुका है अब यहाँ पर यह expired कप होगा 2025 में होगा ठीक है और यहाँ पर अगर आप domain पर क्लिक करोगे तो यहाँ देखिए domain हमारा यहाँ पर active है यहाँ पर अगर आप hosting पर क्लिक करोगे तो premium web hosting यहाँ पर जाकर आप setup कर सकते हो website पर अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आता है create और migrate website आप create भी कर सकते हो और पहले से कोई website है तो उसे यहाँ पर migrate भी कर सकते हो तो स्टेंग में जा करके यहां पर हम जाएंगे सेटप पर क्लिक करेंगे हूं आरियू क्रिटिंग तवेबसाइट फॉर यानि कि आप किस के लिए अपनी वेबसाइट क्रेट कर रहे हैं तो मैं अपने बिजनस के लिए किसी और के लिए या फिर मैं पहले से website उसे market करना चाहता हूँ तो मैं अपने लिए और या फिर मैं अपने business के लिए करना चाहता हूँ next पर मैं क्लिक करूँगा क्या first time कर रहे हाँ हम first time कर रहे हैं next पर क्लिक करेंगे किस type की website आप चाहते हैं तो online store, blog या फिर business card या निकि आपके कोई shop जहाँ पर आपको sell करोगे या आप blog लिखोगे, article सिखोगे तो हम blog पर क्लिक करते हैं next पर मैं क्लिक करता हूँ अब यहाँ पर English language automatic selected है email आपको डाल देनी अपनी और यहाँ पर आपका एक password बनाना है WordPress का अब हम account यहाँ पर बना रहे हैं क्योंकि हम website बना रहे है WordPress है अगर आप AI से बनाना चाहते हो तो उस पर वीडियो बना चुका हो लिटी आप देख सकते हैं तो यहाँ पर हम एक password बनाएंगे देखिए अब यहाँ पर मैं अपना password बना लिया है next पर में click करता हूँ इसके बाद में यह देखिए template आपके सामने आ रहा है किस तरगी side आप चाहते हैं इस तरगी template बगड़ा उट्नेटी बन कर आएगी तो generate पर में click करता हूँ next पर जाता हूँ और do you want pre-selected plugins for your blog कि आप पहले से plugin select करना चाहते हो अपने blog के लिए plugins क्या होते हैं दिरे दिरे आपको बता चल जाएगा यानि एडिशनल चीज होती है जैसे कि हमारी वेबसाइट है उसमें कुछ कुछ चीज एड़ करनी होती है जैसे कि Google का SEO अगर हम एड़ करेंगे आपको अपना जो टोपिक पर लिखना है अगर आपको यह सोचने में थोड़ी सी मुश्किल आ रही है तो एक बहुती कमाल की चीज में आपको अपको वदाता हूँ यहाँ पर आपको चले जाना है डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूँगा में और यहाँ पर जाकर के आपको अपना जो टोपिक है वो सर्च करना है और आप देख सकते हैं कि कितना कॉंपिटिशन उसमें है एक्जाम्पल के लिए तो यहाँ पर हम इसे गूगल ही सेलेक्टर रहने तेंगे यहाँ पर मैंने लिखा है मोटिवेशनल स्टोरी कंट्री सेलेट की इंडिया फाइंड कीवर्ड पर अगर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हम देखेंगे मोटिवेशनल स्टोरी पर यहाँ पर यह बता रहा है पिछले 8 गंटों का बिल्कुल 0 है यह बताता है ग्रीन कलर में अगर है दस से कम है बंदरा से कम है यानि कि इसमें कॉम्पेटिशन बहुत ही कम है और आपके लिए ग्रीन साइन है आप इस पर लिख सकते हो मोटिवेशनल स्टोरी हीन हिंदी ट्रू मोटिवेशनल स्टोरी फोर स्टूडेंट इसमें बहुत ही कम है तो आप इसमें scope यहाँ पर दिखा रहा है इसी तरीके साथ आपने अलग-अलग keyword सर्च कर सकते हो और देख सकते हो कि किसमें कितना competition यहाँ पर है और यहाँ पर आप देखोगी आपका यह website हो बन गई है और हमारा जो dashboard है यानि की YouTube के लिए YouTube studio होता है उसी तरीके से website के लिए एक website का यह studio है website का यह dashboard है अब यहाँ पर अगर हम इस पर click करते हैं तो यह हमें redirect कर देगा हमारी website पर जो कि कुछ इस तरह की यहाँ पर यह दिख रही है जो कि यह देखिए इनो ने इस तरह की बना दिए यह हमारी website इसने automatically बना दिए यह होता है domain name और यह खरीदना पड़ता है लेकिन यहाँ पर हमें free में मिल चुका है जो कि बहुत बड़ी बाते वहना इसके 500 अजार रुपया साल के देने ही पड़ते हैं तो यह हमारा पूरा चुका है यह कह सकते कि dashboard या फिर बेकेंड में जो काम होता है अगले page पर यहाँ पर तो हमारी site का जितना भी बेकेंड में काम होगा वो होगा यहाँ से ठीक है यह हमारी site यहाँ पर आता है visit site पर अगर क्लिक करते हम तो देखिए अभी nothing found मतलब कुछ ही नहीं site पर तो nothing found दिखा रहा है यहाँ से बेक हो जाता हूँ और यह हमारा पुरा बेकेंड में काम यहाँ पर रहता है सबसे पहली चीज़ हम क्या करेंगे हम जाएंगे plugins पर और installed plugins add a new plugin पर add a new plugin पर क्लिक करेंगे और यहाँ से सबसे बहले हम classic editor को install कर लेंगे इसे करने से editing के जो features है जो कि बहुत सिंपल है और बहुत ही अच्छे है वो install हो जाएंगे हमारे back end में इसके अलावा एक और यहाँ पर हम plugin सर्च करता हूँ side kit यहाँ पर यह जा चुका है side kit by google यहाँ पर हम इसे भी install कर लेंगे यह भी install हो रहा है तब तक हम एक को एक दो चीज़ और हम कर लेते हैं यहाँ पर यह अगर आप सर्च करना यह सर्च करेंगे तो यहाँ पर हम इससे भी install कर लेंगे spam production के लिए after that हम यहाँ पर search करेंगे light speed cache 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 केश यहां पर हम क्या करेंगे इससे भी यहां पर हम install कर लेंगे ओके यह सुल हो रहा है इस पर हम जाएंगे अप installed plug-in जो कि हमने सारी install किये एक सेगेड हो जाया उसके बाद हम click करेंगे उस पर यहां पर कितना ट्राफिक आ रहा है कहां पर कितने क्लिक्स आ रहें इंप्रेशन कितने गए सारी आपको यहां पर दिख जाएगी फिर सब्लगिन पर आप दिख जाएगी पर यहां पर दालना पर आपको अपना आर्टीकल ब्लोग लिखना है टाइटल में डाल देता हूं यहां पर यहां पर में डाल दे टाइटल और मोन का महत्व इंस्पारिंग स्टोरी निंदी मैं एक स्टोरी लिख रहा हूँ मोटिविशनल स्टोरी अपनी साइट पर और स्टोरी में लिख रहा कि मैंने यहाँ पर आप अपनी स्टोरी लिखें कहीं बुक में से पढ़ें फिर वहाँ से अपने शब्दों में उसे बया करें और फिर उसे लिखें अब यहाँ पर मैं अपनी स्टोरी को पेस्ट कर दूँगा गेब जादा है तो गेब को मैं कम कर दूँगा यह गेब कम की मैंने यह देखिए यहाँ पर गेब कम हो चुक्त पूरा जो है यहां पर लिख चुका है अगर आप चाहते हैं कि यहां बीच में एक इमेज भी में एड करना चाहता हूं तो आप यहां पर एड मीडिया पर क्लिक करके के इमेज भी एट कर सकते हैं पेर अगर आप क्लिक करेंगे तो फॉंट आपको यहां पर अलग अलग साइस के दिखेंगे बॉल्ड पर क्लिक करेंगे जीस पर अगर में क्लिक करता हूं यहां पर क्लिक करता हूं देखिए यह चेंजेस होंगे इसमें इससे टैलिक हो यह जो sign से यह आप लगा सकते हैं यह inverted coma type से बेक करते हैं middle में रखना चाहते हूं यह जो feature नोर्मली इस type से होते हैं अब अगर ट्राइ करेंगे तो आपको मिल जाएंगे ओके अब अगर अब हम क्या कर सकते हैं अगर आपको रखनी है अगर आप यह नहीं करोगे तो शायद आपको प्रोलम आईगी कि मुझे प्रोलम आई थी उसमें setting में आपको जाना है setting में जाने के बाद में आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको post name select करना है अगर आप यहाँ पर कुछ इन में से कुछ select है तो आपको शायद issue आ सकता है तो setting में आपको ध्यान रखना है कि permalink setting में जा करके आपको इसको select करना है post name को अब हम फिर से जाएंगे post में all post पर क्लिक करेंगे यह देखिए यह सारी मेरी जो post यह मैंने अभी एक post लिक है यहाँ पर आएगी एक और अगर आप कोई post लिखते हो तो यहाँ पर आ जाएगी example के लिए यहाँ पर मैं add a new post पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर मैं title डाल देता हूँ बाल लो how to make a website how to make यह मैंने title डाल दिया how to make a website अब यहाँ पर मैं कुछ भी लिख देता हूँ कि website के से बनाते हैं उसके लिए watch my youtube वीडियो ठीक है इतना मैंने लिखा और अगर मैं चाहता हूँ image add करना हूँ इमेज भी मैं add कर देता हूँ यहाँ से select file पर क्लिक करके example के लिए just for example यहाँ पर मैंने यहाँ image select कर लिए तो यहाँ पर मैंने photo यह इंक्लूड हो चुका है अब insert into post पर मैं click करता हूँ और यहाँ पर जा करके हम इसे थोड़ा बढ़ा कर देंगे यह इस तरीके से और यहाँ लोग यहाँ पर मैं लिखा और photo बाद में यहाँ पर मैं लिख देता हूँ watch YouTube ठीके मेरा वीडियो दी यूटूब पर देखें इसके लिए ओके सोरी यहाँ पर मैंने यह अपना title यह अपनी post है image आप एट कर सकते हैं इस पर आप क्लिक करेंगे और इस पर आप क्लिक करेंगे विजिट साइट पर तो भी आप कुछ हो जाएगा यहाँ पर आप कहा गया view post पर क्लिक करेंगे तो भी आप कुछ हो जाएगी जैसे कि इस पर आप जाएंगे तो यह देखिए यह मेरे site है और जो blog आप सबसे पहले लिखोगे वो यहाँ पर सबसे उपर आ जाएगा यह देखिए मेरा photo भी आ चुका एकदम clear वहाँ पर clear नहीं था तो यह मेरा जो blog सबसे recent में आप लिखोगे वो recent में आएगा मेरा उसके बाद में बहुन सा एक ओर था यह मोन का महत्व यह वाला है इस पर मैं क्लिक करूँगा तो मेरा यह वाल blog open हो जाएगा यह दिखिए इस तरीके से तो यहाँ पर यह मैं रोपन हो जाएगा इसे में quit कर देता हूँ और यह रहा मार वो यहाँ पर clear नहीं लेकिन वहाँ पर clear दिखेगा और यहाँ पर मैं paste कर दूँगा अपना URL मैं के काम करूँगा पहले विजिट साइट पर जाओंगा ठीक है और यहाँ पर यह जो मोन का महत्व है रीड मोर पर क्लिक करूँगा मैं और यहाँ पर इसे मैं कर दूँगा यहाँ से copy और कहां गया हाँ यहाँ पर मैं YouTube को select करके इंसर्ट पर क्लिक करके यहाँ पर मैं paste कर दूँगा अपना वहाला URL ओके इस पर क्लिक करेंगे अब अगर कोई आपका यहाँ आटिकल बढ़ रहा है और अगर वो इस पर क्लिक करेगा तो चला जाएगा मोन का महत्व पर तो यह मैंने एक्जांपल के लिए लिया है YouTube आप कुछ भी कर सकते हैं कि हमारी एक ओर स्टोरी पढ़ें और वहां पर फिर आप यहाँ लिंक डाल सकते हैं और फिर लोग इस पर क्लिक करेंगे तो डारेट लोग रिडारिक हो जाएगे अपने इस वाल आटिकल पर तो लोग को इस घुमा सकते हैं इसे बोलते हैं hyperlink I think लिए एक नया अच्छा फीचर है जो कि कई सारे लोग यूज करते हैं अपने ही ब्लोग पे व्यूज बढ़ाने के लिए इसके लाद में एक और प्रप्ष में प्रवार जाएंगे तो यह है पेजे और पोस्ट हम प्लोग लिख रहे हैं वही पोस्ट है पेजे घए hinten टालेगे यहां पर हम डालते जैसे की अबाउट अबाउट तो इस पर लिखा और यहाँ पर पर अपना अबाउट लिखते दाऊ-इपक दया इस इस यूट्यूबर यूट्यूबर who makes videos on self help and YouTube tips यहाँ पर मैंने ऐसे लिख दिया है, अब मैं करता हूँ ऐसे publish औक कीा मेंने अभी होता क्या है मानलों ये, साइट न सअचिन की किसी की इस साइट पर हिये सारे ब्लोक था ब्लोक जो निशी है ‎न सारे लेके सारे लोक से लेकिन अगर है इसपर आगर हो इसे हम कहते है फिर यह को रहे है हमारे ब्लोकश करहते हैं पोस्ट कहते हैं, तो हम नहीं किया, हम क्या करते हैं, view pages पर जाएंगे, और यह देखिए, about section में जाने के बाद में, यह जो है, इस पर click करने के बाद में, कोई यहाँ पर पहुचेगा, हम क्या करते हैं, एक बार site पर जाएंगे, visit site, यह हमारे site है, और यह हमारे क्या है, blog post, यह हमारा pages about section, अब पर मैंने click किया, और यह यहाँ पर जाकर के आजाएगा, तो यह है pages, और यह हमारी post, तो यहाँ पर, sorry, बेख जाता हूँ, यहाँ पर में, यह आपका पूरा dashboard है, यहाँ से आप सब कुछ कर सकते हो, post पर जाकर के, post पर जाकर के, आप blog लिख सकते हो, pages पर जाकर के, ऐसे आप option अपने site में add कर सकते हो, about section, customer care, help अवगरा, यह सारी चीज़े, और भी कई सारी चीज़े, appearance में जाकर के, themes में आज जाएंगे, तो यहाँ पर आपके सामने कई सारी themes आजाएगी, add new themes पर क्लिक करेंगे, तो और भी कई सारी आजाएगी, यानि केसी आप theme रखना चाहते हो, और अलग-अलग plugins आपको मिलते हैं, धीर धीर आप सारी चीज़े सीख जाओगे, यहाँ पर रहे करके, तो इस तरीके से अपनी एक भेथरी इंस साइट बनाई जाती है, इसको आप Google Adsense से लिंक कर सकते हो, verify होगी आपकी website, उसके बाद में आप पेसा आरने कर सकते हो, अच्छे से काम करना होगा आपको हर जगँ, तब ही जाकर कि आप पेसा कमा सकते हो, तो अगर आप चाहते हो, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप होस्टिंगर पर जाईए, अगर आपको 48 महिनों का प्राइस ज्यादा लग रहा है, तो आप 12 महिनों का ले लो, और ट्राइ करके देख लो, आपको अच्छा लगता है, तो ठीक है, अदर्वाइस कोई दिकर नहीं, सीखने को आपको बहुत कुछ यहाँ पर जरूर मिलेगा, और आप अपने क्लाइन के लिए भी यहाँ से वेबसाइट बना सकते हैं, और उनसे आप चार्ज कर सकते हैं, एक साइट का आप 2,000, 10,000, 8,000 साइट के अकोडिंग, जितना आप चार्ज करना चाहते हैं, उतना कर सकते हैं, और आप अच्छा खसारन ऐसे भी कर सकते हैं, So that is for today guys, मिलते हैं किसी next वीडियो में, तब तक लिए जाई हिंद, जाई भारत!